मैं हूँ सोरिया चोहान और आप देख रहे हैं न्यूस इंडिया का डिजिटल प्लाटफॉर्म आज बात होगी राहूल गांधी को लेकर कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी को पासपोर्ट मामले में कोर्ट से राहत मिली है दिल्ली की राहूज एवन्यू कोर्ट ने राहूल गांधी को तीन साल की एनुसी दी है हालकि राहूल गांधी ने कोर्ट से दस साल की एनुसी की मांग की थी लेकिन सुब्रमन्यम स्वामी ने उनकी मांग का विरोध करते हुए सिर्फ एक साल की एनूसी की पर्मीशन देने की बात कही थी. कि इतना टाइम दिया फिर भी आपने रिप्लाई नहीं किया. उन्होंने एक कमपनी चलाई थी लंडन में और उसमें उन्होंने डिकलेर किया ब्रिटिश गवर्मन्ट को कि वो ब्रिटिश सिटिजन है. तो वो दस्तावेस मैंने दिया है. वो सारे जो डॉक्यमेंट से मैंने सथकार को दिया है. और उन से उनको भेजा कि बताओ कि ये सही है गलत है. उन्होंने अभी तक जवाब नहीं दिया. तो वो भी है. लेकिन इनका जो अभी बाहर जाना है कोई छोटा मुटा का कारीकर्म के लिए जा रहे हैं वो जाने दीजे पर उनको वापिस आने के लिए गैरेंटी होनी चाहिए. और दूसरा है कि वो जिस समय लेकर चलते हैं उसी समय के अंदर वापिस आनी चाहिए. वो सारी जो अंकूश लगेंगे तो फिर उनको जाने के लिए हमें कोई अस्तक्षेत नहीं है. आपको बता दे कि संसप की सद्रसता जारे के बाद राहूल गांदी ने अपना डिप्लोमेटिक पासपोर्ट सरेंडर कर दिया था. नेशनल हेराल्ड मामले में नाम होने की वज़े से राहूल गांदी को साधारन पासपोर्ट जारी कराने के लिए कोट के अनोसी की जरूत है. राहूल गांदी ने अपनी याचिका में कहा कि नेशनल हेराल्ड मामले में जमानत देते वक्त कोट ने उनके देश से बाहर जाने पर रोक नहीं लगाई थी. घौरतलब है कि कॉंग्रेस देता राहूल गांदी 31 बई को एक हफते के लिए अमेरिका दोरे पर जाने वा लेकिन 10 साल की एनोसी की मांग पूरी नहीं हो पाई. अब देखना होगा कि कॉंग्रेस किस तरह इस मुद्दे को लेकर बीजीपी पर हमलावर होती है.